दोनों ही कप्तान और मैच रेफरी मैदान के बीचों बीच एक खूट सूरा दिन क्रोकेट के लिए चलिए फिल्डिंग टीम ने कमर कसली है दर्शकों के हर शोल लास के भी अस्तयार है इस पारी की पहली गेंद खेलने के लिए लो शॉट गया हवा में और गैप में भी गेंद को भीचा है हवाई यातर पे कोई टेंचन नहीं कि कहा गिरेगी के लिए उखार दी क्या गेंद ये एक लंबा रस्ता टै कर रहे हैं पवेलियन की और जाते हुए हालो आगे इंगाजी हैं और इस पे क्या ज़राना स्टोक लगाया तेह आगे क्या होगा क्या गेंद की अस्त कर देंड़ो को बल्ले बास पवेलियन की और जाते हुए हताश दूसरे छोर से तेज गती के गेंद बस को लाया गया है पराशा सगाया उच्छा भी था लंबा भी था बल्ले का बीचो बीच से था क्या है यच्छा ऐस सब्स्क्राइ train बास बहुताए़ ईथा़ब ऑ्रवाने पtered यच्छाइल्टा ग्रवी म ΠΟ्रीवा रिफ्यपिट्डेले जाइएंगे भूसरे एक लगे है लूपने का दो भीवी की अस पबाब तेव्यर ईजहाब स्चल Cutt प्जाची है औास्टारी के तंधwort की औरускॉ came है प्जाचीज सब्सक्रणा को कar के हैárias bendra to कर ohp игр कि एल आपकर सब्सक्टाचीक त्यसाचीज सिसाओंगो झालब दिबानने हैства कि अच्छार्ट गया हवा में और जैप में भी गया कि अच्छार्ट भर्यपी लेकर नम पाच होर से तेज गदी के गेन बस को लाया गया है बैटिंग पाउर प्ले की समाप्ती फील्डिंग टीम अब दो से ज़्यादा फील्डर दाइरे के बाहर रख सकती है बे बुनियाद शॉट पर ले बास दौरा ठीक से पढ़ नी पाएं काफी हताश होएंगे अपने आप से सीधा स्लोट में थी के इंद रणिंग बिट्वीन दो विकेट्स बहुत ही उंदा रही है दोने बल्ले बाजो के बीच कमाल का शॉट दो रन मिल सकते हैं रणिंग बिट्वीन दो विकेट्स बहुत ही उंदा रही है दोने बल्ले बाजो के बीच ये बहुत ही कठिन फील्ड है गेंद बाजी करने के लिए गेंद बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी वावाई वाव इस फुट अगेंद बाजी ड्राइव रोटने के लिए एक्ट्रा कवर पर एक फील्डर तैनाथ किया है ये शॉट गया हवा में और गैप ने भी गया हम एक रोमान्चक खेल देख रहे हैं अच्छा लग रहे हैं कि दर्शक भी इसमें शामिल है बहुत युनला शॉट सेटन के लिए करश निया शॉट लाब उठाते हैं फील्डर पॉइंट पे लगाया गया है इस शॉट को पड़ा भी है और जड़ा भी है बड़ी आस्ट्रोप देखते हैं बल्लेवाज ने इस देम को पड़ा भी और जड़ा भी लगाया चक्का को बहुत अच्छी लैम में नजर आ रहे हैं बहुत लैम में नजर आ रहे हैं आत्म विश्वास भरी अपी लेकें अंपायर ने नकारा रनें बिट्वीन विकेट्स बहुत ही उंदर रहे हैं दोनों बल्लेवाजों के बीच यहां तो नाक के नीचे से एक रन चुरा लिया बॉस बल्लेवाज हमेशा रन चुराने के लिए तयार रहते हैं रणिंग बिट्वीन दो विकेट्स बहुत ही उंदर रहे हैं दोनों बल्लेवाजों के बीच यह सही धंजे नहीं खेला है और फील्डर पकड़ लेंगे इसको बल्लेवाज पवेलियन की ओर जाते हुए हताश निराश उदास यह बहुत धीला शॉट था गेन की दिशा पकड़ नहीं पाए दूसरे छोर से तेज गदी के गेन बस को लाया गया है बल्लेवाज नहीं गेन खेलने के लिए पूरी तरह तयार टारेक्ट हेट और अमपायर ने उंगली उपर करी एक लंबा रास्ता तैय कर रहे हैं पवेलियन की ओर जाते हुए पीडलर मिला और संकट में इनकी बाजूँँ में खूब जाना है यही एक चीज बिलकुल नहीं चाहेंगे रन आउट यह शॉट गया हवा में और गैप में भी गया बहुत अमदा यह तो रिपले में और भी बहतर लग रहा है इनको बैटिंग करते देखना दर्श यह निये है यह देखो बल्ले बाद कर रोदर रूप उसे मालू है कि गेंद का क्या हश्र करना है यह चुरिंदा शॉट्स बहुत ही बैटरीन खेलते हैं अब पता नहीं भाईया यह गिंद कहां जाएगी बल्ले बाद तेजी से और असानी से मिले दो रहनू रणिंग बिट्वें दो विकेट्स बहुत ही उमदा रही है दोने बल्ले बादो के बीच टारेक्ट हेट और अमपायर ने उंगली उपर गरी एक लंबा रास्ता तै कर रहे हैं पवेलियन की ओर जाते हुए इस पारी की आखरी गेंद आती हुई पहली पारी की समापती लक्षय सामने है और सलामी बल्ले बास पवेलियन की ओर जाते हुए रनों का पीछा करने की पूरी तैयारी झाल जबमाने की स्टाव सामने हैं झाल जजल